स्टार प्लस के सीरियल yehrishtakyakehlatahai में अक्षरा को फाइनली वही फेस करना पड़ेगा जिस बात का उसे बहुत डर है। अक्षरा अब पूरे परिवार को छोड़कर अबीर और अभिमन्यु के साथ कहीं और जा बसी है, लेकिन अब अबीर और अभिमन्यु भी उससे अलग होने वाले हैं, क्योंकि एक लैंडस्लाइड में इन दोनों की मौत हो जाएगी। इसी का प्रोमो अब चैनल पर आ गया है, जिसे आप सब देख सकते हैं। अक्षरा पहुंचेगी उस अस्पताल में जहां लैंडस्लाइड के सारे विक्टिम्स होंगे। अक्षरा सबको देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएगी। फिर अक्षरा जाकर फाइनली एक नर्स से पूछ ही लेगी कि प्लीज़ बताइए, मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे भी वहीं से ट्रैवल कर रहे थे। नर्स कहेगी कि वहाँ लिस्ट लगी है, जितने भी लोग मृत हैं उनकी, प्लीज़ आप वहाँ चेक कर लीजिए। अक्षरा जाकर लिस्ट में नाम चेक करेगी तो लिस्ट में उसे अभिमन्यु और अबीर का नाम नहीं दिखाई देगा। अक्षरा की जान में जान आएगी। वो अच्छे से लिस्ट को फिर से पढ़ेगी, लेकिन देखेगी ना अबीर और ना ही अभिमन्यु का उस लिस्ट में नाम है, यानी अबीर और अभिमन्यु सुरक्षित हैं। ये देखकर अक्षरा बहुत खुश होगी, हाथ जोड़कर अपने कान्हा जी को धन्यवाद कहेगी। वो कहेगी, thank you Kanha ji, Abir और अभिमन्यु सेफ हैं। लेकिन तभी अचानक से एक और लिस्ट वहाँ लगता देखेगी। अक्षरा की दिल की धड़कनें फिर से रुक जाएंगी। अक्षरा जब उस लिस्ट में जाकर नाम पढ़ेगी तो वहाँ पर अभिमन्यु और अबीर का नाम बड़े-बड़े अक्षरों में होगा, यानी ये वो दूसरी लिस्ट है जिसमें सारे मृत लोगों का नाम है। उसमें अभिमन्यु और अबीर का नाम पढ़कर अक्षरा एकदम से चीखेगी, एकदम से टूट जाएगी। आखिर अब इस दुनिया में उसका रह ही कौन गया। आरोही उसे छोड़कर चली गई और अब अबीर और अभिमन्यु भी उसे छोड़कर चले गए। उस लिस्ट को हाथ में लेकर अक्षरा खूब जोर जोर से चिल्लाएगी और खूब रोएगी। अब तो उसका कोई है ही नहीं। एक तो वो पेट से है, ऊपर से इतना सब कुछ उसे सहना पड़ रहा है। इस बच्चे का बोझ वो अकेले कैसे उठाएगी? उसका बेटा, उसका होने वाला पति सब उससे छिन चुके हैं। कान्हा जी उसके साथ ये सब क्यों कर रहे हैं? अक्षरा का सब कुछ उजड़ जाएगा। अक्षरा पूरी तरह टूट जाएगी और फिर ये बहुत स्वाभाविक है। एक तो वो अब तक वो चीज़ का गम झेल रही है जो उसने किया ही नहीं। आरोही की मृत्यु का इल्ज़ाम उसने अपने सर पर ले लिया है ताकि रूही सुरक्षित रहे, और अब ये दूसरा दुखों का पहाड़ उस पर टूट चुका है।
अक्षरा के साथ अब कोई भी नहीं है, ना उसके अभिनव जी, ना अभिमन्यु और ना ही उसका बेटा अबीर। वो उनके बारे में सोच ही रही होगी कि तभी अबीर और अभिमन्यु की आत्मा उसको दिखाई देगी और उनसे बात करने लगेगी। अभिमन्यु अक्षरा से कहेगा, मैंने तुमसे हमेशा कहा था कि मैं जीते जी तुमसे हमेशा प्यार करता रहूँगा। अब मैं कहता हूँ, मरने के बाद भी मैं तुमसे ही प्यार करूँगा। अबीर भी अक्षरा से कहता है, I will always love you मम्मा। ये कहकर वो दोनों फिर गायब हो जाएँगे। अक्षरा ज़ोर ज़ोर से रोने लगेगी। अब उसके पास जीने की कोई वजह नहीं बची है, उसे ऐसा लगने लगेगा। लेकिन फिर वो ये भी जानती है कि उसके पेट में पल रहा बच्चा अभिनव का है, इसलिए उसके लिए उसे जीना होगा। यही सब आप देखेंगे आने वाले एपिसोड में, जिसके बाद आ जाएगा दीप और अक्षरा की बेटी अबीरा बड़ी हो जाएगी। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक बटन पर क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा।